नमस्कार, स्वागत है आप सबका योगदर्शन की इस कक्षा में। तो आज की कक्षा में योगदर्शन के तृतीय विभूति पाद के अंतर्गत अब तक पढ़ाए गए भाग से आगे का अध्यापन प्रारंभ करने जा रहे हैं। तो योगदर्शन के विभूतिपाद के अंतर्गत जैसा कि अभी तक के अध्यापन से आप देख रहे हैं कि विभूतियों के बारे में बताया जा रहा है। विभूतियां अर्थात सिद्धियां, अर्थात योग के जो तीन अंग हैं, धारणा, ध्यान, समाधि, उसका जो एकत्रीकरण एक जगह पे स्थिर होकर के तीनों एक साथ करना संयम कहलाता है। और उस संयम से जिन जिन की प्राप्ति होती है उनको सिद्धियां और विभूतियां कहा गया है। इसीलिए इस पाद का नाम विभूतिपाद रखा गया है। तो उन विभूतियों में अंतिम जो कक्षा थी उसके अंतर्गत आपने पढ़ा था स्थूल स्वरूप सूक्ष्मान्वयार्थवत्व संयमात भूत जयः। भूत जय के संदर्भ में आपने पढ़ा था, अर्थात पंच महाभूतों पर संयम करने से पंच महाभूतों पर सिद्धि प्राप्त होती है। यह चौवालीसवें सूत्र के माध्यम से पढ़ा था। और भूत पर विजय प्राप्त करने से क्या प्राप्त होता है, यह पैंतालीसवें सूत्र में बताया गया था कि ततो अणिमादि प्रादुर्भावः काय संपत् तद्धर्मान विघातश्च, कि भूत जयों पर विजय प्राप्त करके अणिमादि सिद्धियों का प्रादुर्भाव होता है, काय संपत्ति की प्राप्ति होती है और तद्धर्मान विघातश्च, भूतों के जो धर्म हैं उनसे अनभिघात अर्थात विघ्न नहीं होता है, उनका अस्तित्व, उनका प्रभाव नहीं लगता है। उसके बाद जिज्ञासा थी कि काय संपत्ति किसे कहते हैं, तो काय संपत्ति छियालीसवें सूत्र के माध्यम से बताई गई थी। काय संपत्ति कहते हैं रूप लावण्य बल वज्र सहनन त्वानि काय संपत्ति। रूप, लावण्य, बल और वज्र के समान सहनन ही काय की संपत्ति कहा जाता है। तो इनके बारे में विस्तृत चर्चा पिछले भाग में की जा चुकी है। यदि और अधिक ज्ञान की लालसा हो तो आप पिछला वीडियो देख सकते हैं। तो आज प्रारंभ होने जा रहा है एक नया अध्ययन, अर्थात भूतों पर विजय प्राप्त होती है भूतों पर संयम करने से। इसी प्रकार से एक नया इंद्रिय संबंधी अध्ययन यहाँ प्रारंभ होने जा रहा है। ठीक है,
जी।
तो सूत्र क्या है सैतालीसवां? ग्रहण स्वरूपास्मितान्वयार्थवत्व संयमात् इंद्रिय जयः। क्या सूत्र है?
ग्रहण स्वरूपास्मितावन्य अन्यवयार्थ संयमादि इंद्रिय जय।
हाँ, तो जैसा कि चौवालीसवां सूत्र था, लगभग उसी की तरह यह सूत्र भी है। तो जिस तरह आपने चौवालीसवें सूत्र का अर्थ निकालना सीखा था, उसी तरह से इसका भी अर्थ निकालेंगे, ठीक है। तो उसी तरह कैसे, आइए जानते हैं। ग्रहण स्वरूप अस्मितान्वयार्थवत्व संयमाद इंद्रिय जयः, दो पदों का यह सूत्र है। ग्रहण स्वरूपास्मितान्वयार्थवत्व संयमात, यहाँ तक एक पद है। इंद्रिय जयः यह दूसरा पद है, ठीक है। तो पहला वाला जो पद है अर्थात ग्रहण स्वरूपास्मितान्वयार्थवत्व संयमात, इसमें भी ग्रहण स्वरूपान्वयार्थवत्व यहाँ तक द्वंद्व समास है और ग्रहण स्वरूपान्वयार्थवत्व का फिर संयम शब्द के साथ संबंध है, समास है, ठीक है।
जी।
अर्थात ग्रहण स्वरूपास्मितान्वयार्थवत्व यहाँ भी समास है। तो यहाँ किन किन शब्दों का समास है? ग्रहण, पहला है ग्रहण, स्वरूप, अस्मिता, अन्वय, अर्थवत्व, ये पांच चीजें हैं, ठीक है।
हाँ जी।
तो इन पांचों चीजों पर संयमात, संयम करने से इंद्रिय जयः, इंद्रियों पर विजय प्राप्त होती है। यह हुआ सूत्र का सामान्य अर्थ कि ग्रहण, स्वरूप, अस्मिता, अन्वय, अर्थवत्व, इन पांचों पर संयम करने से इंद्रिय जयः, इंद्रियों पर विजय प्राप्त होती है। यह सूत्र का शाब्दिक अर्थ है, सामान्य अर्थ है, ठीक है।
जी।
इतना अर्थ जानने के बाद जिज्ञासा होती है कि ग्रहण किसे कहते हैं, स्वरूप किसे कहते हैं। स्वरूप के बारे में तो अभी तक बहुत बता चुके हैं, तो संभव है उसको जान लिया होगा। फिर अस्मिता किसे कहते हैं, ठीक है, अन्वय किसे कहते हैं और अर्थवत्व किसे कहते हैं, पहली जिज्ञासा। उसके बाद हो अगर इनका अर्थ बताया जाए तो इनका अर्थ एक एक का अर्थ देखते हुए चलते हैं। ग्रहण, ग्रहण कहते हैं ग्रहण करने वाला व्यापार, व्यापार क्रिया को ग्रहण कहते हैं, ठीक है। गमन किसको कहते हैं? जाने की क्रिया को।
प्रचरण किसे कहते हैं? प्रचरण करने की क्रिया को।
जी।
भोजन किसे कहते हैं? भोजन करने की क्रिया को। पाचन किसे कहते हैं?
जी।
पकाने की क्रिया को। उसी प्रकार से ग्रहण करते कहते हैं ग्रहण करने की क्रिया को। क्रिया का नाम है ग्रहण।
जी।
ठीक है, तो शंका होगी कि किसको ग्रहण करना। ग्रहण तो ग्रहण करने की क्रिया तो बहुत प्रकार की है, तो ये ग्रहण करने की क्रिया कहाँ संबंध जोड़ना है, तो ये जिज्ञासा रह जाएगी। ठीक है,
जी।
इसी प्रकार से स्वरूप, स्वरूप का अर्थ होता है किसी का परिचय लक्षण, अर्थात जैसा आपका एक परिचय है, मेरा एक परिचय है, तो वह उसी को कहते हैं स्वरूप। ठीक है,
जी।
वह परिचय आकृति से भी होता है, वह परिचय स्वभाव से भी होता है, रंग रूप वेशभूषा से भी परिचय होता है। तो स्वरूप का मतलब हुआ लक्षण या परिचय। यहाँ भी शंका रहेगी कि किसका परिचय, जैसे चवालीसवें सूत्र में शंका हुई थी,
हाँ जी।
किसका स्वरूप। अगला है अस्मिता। अस्मिता किसे कहते हैं? तो योग दर्शन में अस्मिता एक पारिभाषिक शब्द भी है। अस्मिता की परिभाषा क्या है? दृग दर्शन शक्त्योः एकात्मता अस्मिता। दृष्टा और दर्शन की जो शक्ति का एकत्व है, उस एकत्व को कहते हैं अस्मिता। ठीक है,
जी।
और अस्मिता अहंकार को भी कहते हैं। अहंकार रूप जो तत्व है, ठीक है,
हम्म,
योग दर्शन में सांख्य दर्शन के 25 तत्वों को भी शामिल किया गया है। तो सांख्य दर्शन के जो 25 तत्व हैं, उन तत्वों में से एक तत्व है अहंकार। तो अहंकार अस्मिता का पर्यायवाची भी माना जाता है।
जी।
तो अस्मिता हुआ अहंकार, लेकिन अभी निश्चय नहीं हुआ कि अस्मिता अहंकार को माने या दृष्टा और दर्शन की जो एकत्व है उसको माने।
हम्म,
तो कहा कि चाहे कुछ भी मानो, दोनों एक ही जैसे हैं। चलो यह भी स्पष्ट हो गया, लेकिन अभी पीछे जो बचे हुए वो उनमें शंका बची हुई है। और अस्मिता के बाद क्या आया? अन्वय। अन्वय का अर्थ बता चुके हैं संबंध, तो जिज्ञासा वही होगी किसका किसके साथ संबंध। अगला है अर्थवत्व। अर्थवत्व भी बता चुके हैं। अर्थवत्व का अर्थ होता है प्रयोजनता। तो किसका प्रयोजन, किससे प्रयोजन, यह जिज्ञासाएं रह जाएंगी। तो इन पांचों शब्दों का अर्थ बताते हुए जो जिज्ञासाएं प्रकट हुई हैं, उन जिज्ञासाओं का समाधान होगा आगे के शब्द से। अर्थात इन पांचों पर संयम करने से क्या प्राप्त होता है?
इंद्रिय जय होता है।
इंद्रिय जय प्राप्त होता है। तो कहा कि इंद्रिय जय प्राप्त होता है, इसलिए इंद्रिय से ही इन पांचों का संबंध है। किन पांचों का?
जी।
ग्रहण का, स्वरूप का, अस्मिता का, अन्वय का और अर्थवत्व का।
ग्रहण स्वरूप
तो इस तरह से अर्थ होगा कि इंद्रियों की जो ग्रहण अवस्था है, तो इंद्रियों की ग्रहण अवस्था कौन सी है? जब इंद्रियां अपने अपने विषय को ग्रहण करती हैं। जैसे इंद्रिय है आंख, आंख का काम है रूप का ग्रहण, तो आंख जिस समय में रूप का ग्रहण करती है तो आंख और वस्तु का एकीकरण जो विषयाकृति इंद्रिय हो जाती है, उसी का नाम है ग्रहण। तो जैसे कान है, कान शब्द के साथ संबंध बना करके सुनता है, तो कान जब शब्द के साथ एकत्व करता है, तदाकार होता है, वही कहलाती है कान की ग्रहणावस्था।
जी।
इसी प्रकार से घ्राण को भी समझना है, इसी प्रकार से त्वचा को भी समझना है, और इसी प्रकार से किसको समझना है? रस को भी समझना है, ठीक है। इसी प्रकार से गंध को भी समझना है।
जी।
यानी गंध, जितने भी इंद्रियां हैं, वह इंद्रियां अपने अपने विषय को जब ग्रहण करती हैं तो इंद्रियों का विषय के साथ जो संबंध, जो व्यापार होता है, उसी का नाम है ग्रहण। तो इंद्रियों की जो ग्रहणावस्था है उसमें संयम करना है। तो यह हुआ ग्रहण का व्याख्या, ठीक है
हाँ, कुलदीप जी, हाँ, ये ग्रह इंद्रिय से तात्पर्य क्या है? जो दस प्रकार की जो इंद्रियाँ होते हैं, कर्म इंद्रिय भी है ना, हम्म, तो उसमें ज़्यादातर क्या
जी। हाँ हाँ, किस दसों प्रकार, ग्यारह प्रकार की जो इंद्रियां हैं, क्योंकि इंद्रिय जय कहा है, कर्मेंद्रिय जय, ज्ञानेन्द्रिय जय, उभयेंद्रिय जय, ऐसा नहीं कहा है। तो जब विशेषण नहीं लगाया है तो इंद्रिय जिसको भी कहते हैं उसका जो ग्रहण स्वरूप है, ग्रहणावस्था है, उसमें संयम, चाहे वह आप कर्मेंद्रियों को समझिए, चाहे आप ज्ञानेन्द्रियों को समझिए, चाहे आप उभयेंद्रियों को समझिए, तो चाहे को हटा दीजिए, इंद्रिय से सबको ही समझना है, ठीक है।
हम्म, हम्म, और ये मन भी इंद्रिय है।
अर्थात ग्यारह की ग्यारह जो इंद्रियां हैं वो अपने विषय के साथ जब संबंध बनाती हैं, वही उसका ग्रहणावस्था है। उस ग्रहणावस्था में संयम करने से यह अर्थ हुआ ग्रहण का। अगला है स्वरूप। तो स्वरूप, तो जिस प्रकार से अभी पंच महाभूतों का स्वरूप बताया था, उसी प्रकार से जो ग्यारह इंद्रियां हैं इनका स्वरूप है, इनका लक्षण है। जैसे ज्ञानेंद्रियों पे चलिए, ज्ञानेंद्रियों में पहली इंद्रिय क्या है? चक्षुरिंद्रिय। तो रूप को ग्रहण करना चक्षु का लक्षण है।
जिह्वा, जिह्वा का क्या लक्षण है? रस को ग्रहण करना। इसके अलावा रस का ग्रहण जिह्वा के अलावा कोई अतिरिक्त नहीं कर सकता। तो जिह्वा का लक्षण क्या हुआ? स्वाद ग्रहण करने करना करने वाला। इसी प्रकार से घ्राण, घ्राण अर्थात ये जो घ्राण इंद्रिय है उसका स्वरूप क्या है? गंध की ग्रहणता। गंध को नाक के अलावा कोई और ग्रहण नहीं कर सकता। ये हुआ उसका परिचय, विलक्षण क्षमता है ये, ठीक है। इस प्रकार से कर्ण का क्या स्वरूप है? शब्द ग्राहक क्षमता। तो शब्द ग्रहण कान के अतिरिक्त कोई नहीं कर सकता, ठीक है।
जी।
इसके बाद त्वचा, त्वचा का क्या काम है? त्वचा का स्वरूप क्या है? स्पर्श करना। स्पर्श करना त्वचा के अलावा किसी और का काम नहीं है, ठीक है।
जी।
तो आंख हो गया, कान हो गया, नाक हो गया, त्वचा हो गया और जिह्वा हो गई, ये हुआ ज्ञान ज्ञानेन्द्रिय, इनका परिचय। मन का कार्य है संकल्प विकल्प करना, तो यह मन का स्वरूप है। और पांच जो कर्मेंद्रियां रह गई हैं, वाक, पाणि, पाद, पायु, उपस्थ। वाक का क्या काम है?
बोलना।
बोलना, तो यह उसका परिचय है, यह उसका स्वरूप है। पाणी का क्या काम है? ग्रहण करना, तो ग्रहण करना उसका स्वरूप है। पाद का क्या है?
लेना देना।
विहरण करना, चलना, यह उसका स्वरूप है पाद का। पायु, पायु का काम क्या है? उत्सर्ग करना, मल त्याग करना, गुदा का यही परिचय है। तो जो पायु इंद्रिय है उसका यह स्वरूप है। और उपस्थ जननेन्द्रिय, उसका क्या है? आनंद की प्राप्ति करना,
जी।
तो यह इसका है। सांख्य कारिका में इसके विषय में अच्छे से बताया गया है, वचन, आदान, विहरण इत्यादि इत्यादि करके, ठीक है।
हम्म।
तो यह ग्यारह इंद्रियों का यह स्वरूप है, ठीक है ना।
जी।
तो इस इंद्रियों के स्वरूप में संयम करने से यह हुआ स्वरूप की व्याख्या। तो ग्रहण हो गया, स्वरूप हो गया, अस्मिता। अस्मिता आप जानते हैं, अगर yog दर्शन की पारिभाषिक शब्दावली में समझे तो क्या कहा था? दृग दर्शन शक्त्योः एकात्मता। तो दृष्टा हुआ आत्मा और दर्शन, दर्शन किसे कहते हैं? यही ग्रहण ही दर्शन है।
जी।
वह दर्शन किससे होता है? इन ग्यारह इंद्रियों से होता है। तो ग्यारह इंद्रियों का आत्मा के साथ जो एकत्व है उसी का नाम अस्मिता है, वही अहंकार है। आप अगर अहंकार पर विचार कीजिए, अभिमानो अहंकार, तो अहंक जब आत्मा और इंद्रियों का एकत्व तो होता है, अभिमान तभी होता है जब हम किसी वस्तु को देखते हैं और समझते हैं इस पे हमारा अधिकार है, यही तो अभिमान है। तो इसको चाहे व्यवहारिक पक्ष जो अभी बोला है उसको समझिए, चाहे शास्त्रीय पक्ष समझिए, तो दोनों पक्षों में जो इंद्रियां हैं उनका आत्मा के साथ एकीकरण ही क्या कहलाता है, अस्मिता कहलाता है। उस अस्मिता को कहीं कहीं शास्त्रकारों ने अभिमान भी कहा है। तो ये हुआ अस्मिता की व्याख्या। अन्वय, अन्वय को उसी तरह समझना है जिस तरह से आपने भूत जयों में समझा था। अन्वय अर्थात संबंध। तो यह ग्यारह के ग्यारह इंद्रियां काम किस तरह से करती हैं, क्योंकि अकेली तो सामर्थ्यशाली हो नहीं सकती। क्या आंख अकेली रूप का ग्रहण कर सकती है? क्या आंख स्वयं से रूप का ग्रहण कर सकती है?
नहीं
आँख किससे ग्रहण कर सकती है सकते हैं?
आंख रूप का ग्रहण करती है। क्या आंख केवल आंख रूप का ग्रहण कर सकती है?
हाँ जी। रूप का हाँ आँख ही करेगी रूप का तो।
केवल आंख रूप का ग्रहण कर सकती है।
रूप
चक्षुरिंद्रिय क्या अकेली रूप का ग्रहण कर सकती है?
नहीं कर सकती। हाँ जी कर सकती है।
नहीं कर सकती, नहीं कर सकती।
अकेले तो नहीं कर सकती नहीं कर सकती।
आ, चक्षुरिंद्रिय को रूप का ग्रहण करने के लिए पहले रूप चाहिए,
अच्छा।
वह किसी न किसी का रूप होगा ना। आंख आंख स्वयं के रूप का तक ग्रहण नहीं कर सकती, तो किसको ही चाहिए उसे भाई, पहली चीज। दूसरा यह है कि आंख देखने के लिए प्रेरित कब होगी? उसको प्रेरित करने वाला एक प्रेरक दूसरा है मन, और उस मन को भी प्रेरणा देने वाला एक दूसरा है आत्मा। तो कोई भी इंद्रिय अकेले में कुछ नहीं है, इसलिए इनका संबंध, इसलिए अभी तक क्या बताया था कि अन्वय का मतलब है इनके अस्तित्व का जानकारी। जैस जब आपने सांख्य कारिका पढ़ी थी तो क्या कहा था कि 25 तत्वों का ज्ञान ही क्या करवाता है, दुखत्रय का नाश करवाता है। तो 25 तत्वों का ज्ञान का मतलब क्या है कि 25 तत्व ये है, 1 2 3 4 5 इस तरह नहीं, वह उनका पूरा अस्तित्व जानना, क्या काम करते हैं, कैसे करते हैं, क्या परिचय है, क्यों है, यह सब कुछ जानना कहलाता है 25 तत्वों का परिचय। ठीक है,
जी।
वहां कहा था ना व्यक्ता व्यक्त अज्ञ विज्ञानात, तो व्यक्त अव्यक्त ज्ञ को जान लिया है उससे त्रिविध दुखों का नाश होगा नहीं। विज्ञानात विशेष ज्ञान, वह विशेष ज्ञान क्या है, वह क्या है, किस तरह कार्य करते हैं, इस प्रकार समस्त ज्ञान। तो यहाँ संबंध का मतलब भी क्या है कि कौन सी इंद्रिय किससे साथ संबंध करके किस प्रकार से अपना कार्य संपादित करती है, ये हुआ अन्वय। तो ग्यारह की ग्यारह इंद्रियों का जहां जहां संबंध है उस संबंध की का ज्ञान करना, फिर उस पर संयम करना, और ग्यारह इंद्रियों का आपसी क्या संबंध है उस संबंध को भी जानना और उस पर संयम करना, यह हुआ अन्वय का अर्थ। उसके बाद है अर्थवत्व। तो इन इंद्रियों का अर्थवत्व प्रयोजन क्या है? तो वही इनका भी प्रयोजन है जो भूतों का है। कौन सा प्रयोजन? भोगापवर्गार्थम।
इंद्रिय।
ये पुरुष के भोग के लिए और पुरुष के अपवर्ग के लिए हैं। तो इस तरह से एक एक शब्द की व्याख्या करने के बाद सार यह हुआ कि इंद्रियों का जो ग्रहण अवस्था है, इंद्रियों के जो स्वरूप हैं और इंद्रियों का जो अस्मिता भाव है और इंद्रियों का जो संबंध है, आपसी संबंध या किसी और के साथ संबंध, और इंद्रियों का जो प्रयोजन है भोग और अपवर्ग रूप, इन सब में संयम करने से इंद्रिय जय की प्राप्ति होती है, इंद्रियों पे विजय होती है। ठीक है। और संयम किसे कहते हैं? धारणा, ध्यान, समाधि का एक ही जगह क्रियान्वयन। अब समझ में आया?
जी।
तो इस तरह से जो सैतालीसवां सूत्र है, ग्रहण स्वरूपास्मितान्वयार्थवत्व संयमात इंद्रिय जय, इसका अर्थ हुआ कि इंद्रियों के ग्रहण अवस्था पर संयम करने से, इंद्रियों के स्वरूप पर संयम करने से, इंद्रियों की अस्मिता भाव पर संयम करने से, इंद्रियों के संबंध पर संयम करने से और इंद्रियों के प्रयोजन भोग और अपवर्ग रूप प्रयोजन पर, इन सब में संयम करने से इंद्रियों पर विजय प्राप्त होती है। अब प्रश्न होगा कि इंद्रियों पर विजय का क्या तात्पर्य है? तो कहा कि इंद्रियों पर विजय का तात्पर्य है, हमारी इंद्रिय की एक साधारण शक्ति है जिनसे हम परिचय हैं कि हमारी इंद्रिय ये करती है, वो करती है, वो करती है, लेकिन हम अपनी इंद्रियों से चरम शक्ति का लाभ नहीं कर सकते। हमारी जो इंद्रिय है उसकी एक सीमित शक्ति है, यानी हम एक तो सीमित शक्ति है और उस पर भी हम उस शक्ति में से भी सीमित शक्ति का अनुभव करते हैं। हम हम पांचों में से जितने भी लोग यहाँ पे उपस्थित हैं, हमारी आंखों की क्षमता अलग-अलग है या नहीं है?
जी अलग अलग है।
ऐसा कैसे है? क्योंकि आपने अपनी शक्ति को उतना जगाया है, जिसने ज्यादा जगाया है और जितने ज्यादा मैनेज करके रखा है उसकी शक्ति उतनी ज्यादा है, जिसने नहीं जगाया है, जिसने कमजोर किया है उसकी शक्ति उतनी कम है। तो कहा कि इंद्रियों की शक्ति सबकी बराबर है, बस किसी ने जगाया और कमजोरी, यही अंतर है। तो इंद्रिय जय का तात्पर्य है कि इंद्रियों की चरम शक्ति का लाभ हो जाना, अर्थात आंख सूक्ष्म से लेकर के स्थूल रूप का ग्रहण कर सकती है, ऐसी योग्यता साधक के, अर्थात जो योग करता है, जो संयम करता है, उसके अंदर आती है। तो ग्यारह की ग्यारह इंद्रियों का जो चरम शक्ति है उसका लाभ प्राप्त होता है, इसी का नाम है इंद्रिय जय। समझ आ गया?
जी।
तो ये हुआ सैतालीसवां सूत्र, ग्रहण स्वरूपास्मितान्वयार्थवत्व संयमा इंद्रिय जय। ठीक,
जी।
अब अगला सूत्र है ततो मनोजवित्वं विकरण भावः प्रधान जयश्च। क्या सूत्र है?
ततो मनो मनोजत्वं विकरण भावः प्रधान जयश्च।
ततः, ततः अर्थात उसके बाद, मनोजवित्वम, मनोजवित्व अर्थात मन माने मन, जवित्व अर्थात जव करने की शक्ति, जव कहते हैं गति को, ठीक है।
जी।
विकरण भाव, विकरण भाव प्राप्त होता है। विकरण भाव का भी तात्पर्य दो तरह से है। तो वियुक्तः करणः इति विकरणः, करणों से विहीन हो जाने का भाव, इस तरह भी आप सटीक अर्थ लगा सकते हैं। और विशेष करणों वाला भाव, यह भी आप अर्थ लगा सकते हैं। तो ये होगा विकरण भाव, ठीक है। करण आप जानते हैं किन्हें कहते हैं? तेरह करण हैं,
जी।
दस इंद्रियां, एक मन उभय इंद्रियां और बुद्धि अहंकार, ये तेरह करण हैं, ठीक है।
जी। जी।
तो इनकी वियोग अवस्था, ये जब न रहे उस तरह का भाव और विशेष करणों का भाव, यह समझाएंगे अभी कि ये क्या कहने जा रहे हैं। और प्रधान जयश्च, प्रधान कहते हैं प्रकृति को, तो उस प्रकृति पर विजय प्राप्त होती है। यह हुआ शाब्दिक अर्थ, ठीक है।
जी।
अब व्याख्या बता रहे हैं कि भैया शब्द के अर्थ से कुछ समझ में नहीं आया, स्पष्ट कीजिए कि क्या चीजें हैं। तो कहा कि ततः, ततः अर्थात इंद्रिय जय के बाद, अभी इंद्रिय जय की ही बात चली थी,
हाँ जी।
तो इंद्रिय जय पश्चात, इंद्रिय जय के बाद क्या होता है? मनोजवित्वम, मनोजवित्व प्राप्त होता है। मन के अनु, मन की जो गति है उस गति की प्राप्ति होती है, अर्थात साधक जब चाहे जहां चाहे वहां पहुंच सकता है। जैसे हमारा मन की गति कैसी है, अभी यहाँ पे है, अभी मेरे शब्दों पर है, अभी क्या करेगी, यूनिवर्सिटी में भाग जाएगी, अभी क्या करेगी, दिल्ली भागेगी, अभी पहुंच जाएगी अमेरिका। इस तरह से मन की गति अनंत है, उसकी गति का रेखांकन, मूल्यांकन, निर्धारीकरण नहीं किया जा सकता। तो मन की जिस प्रकार से गति है, अगतिक गति, अर्थात जिस गति को मापा नहीं जा सकता, अपरिमेय गति वाला साधक भी बन जाता है, वो जब चाहे जहां चाहे वहां जा सकता है। तो इसको कहते हैं मनोजवित्व। तो मनोजवित्व अर्थात मन के अनुसार गति करने की क्षमता प्राप्त होती है, ठीक है।
हम्म।
और विकरण भाव, विकरण भाव प्राप्त होता है। विकरण भाव का मतलब है कि इंद्रियां नहीं भी रहें तब भी इंद्रियों से होने वाला लाभ प्राप्त कर लेना, इसको कहेंगे विकरण भाव। ठीक है, तो यहाँ विकरण नहीं है फिर भी विकरणों वाला प्राप्त कर लिया है, इसको कहेंगे विकरणों से वियुक्त करना। अभी पहले बोला था ना कि इन करणों का हट जाना, तो करणों के हट जाने पर भी करणों से होने वाली शक्तियों का लाभ ले लेना, इसको कहेंगे विकरण भाव। और आपको दूसरा अर्थ बताया था कि विशिष्ट करण, तो विशेष करणता का भाव। तो विशेष करण क्या है कि करण है नहीं फिर भी करणों वाला काम हो जा रहा है, यही हुआ विकरण, विशेष करण। समझ रहे हो?
जी।
अरे करणों से ही तो करणों का लाभ होगा, आंख है तभी तो देखा जाएगा।
हाँ जी।
लेकिन किसी के पास आंख ना हो और फिर भी रूप ग्रहण कर ले रहा हो, तो यह जो विचित्र क्षमता है इसी का नाम है विकरण, विशेष करण। करण न होने पर भी करणों का लाभ हो जाना, इसी यही विशेषता होगी।
जी।
तो यही विकरण भाव प्राप्त हो जाता है। विकरण भाव का अर्थ क्या है? इंद्रियों की अलौकिक शक्ति प्राप्त हो जाती है, चाहे इंद्रियां रहें या न रहें। ठीक है,
जी। जी।
अगला है प्रधान जयश्च, अर्थात उस प्रधान पे जिससे इस सृष्टि का निर्माण हुआ है उस पे जय प्राप्त होती है। तो प्रधान पे जय प्राप्त होती का मतलब क्या है कि उस प्रधान की शक्ति के साथ परिचय हो जाता है, प्रकृति का पूरा रहस्य खुल जाता है। तो इंद्रिय जय होने से लाभ क्या होते हैं, इस सूत्र में बताया गया है कि ततो मनोजवित्वम विकरण भावः प्रधान जयश्च। तीन लाभ होते हैं। जब आप इंद्रिय पर विजय प्राप्त कर लेते हैं तो क्या प्राप्त होता है? मनोजवित्व, मन के समान गति साधक को प्राप्त हो जाती है। इससे वह जब चाहे जहां चाहे वहां पहुंच सकता है, यह शक्ति प्राप्त होती है। दूसरा है विकरण भाव, अर्थात इंद्रियों का अद्भुत शक्ति का प्रादुर्भाव होता है। यदि इंद्रियां रहें तब भी वह उस कार्य को संपादित कर लेता है जिस कार्य के लिए इंद्रियां निर्धारित की गई हैं, और यदि इंद्रियां नहीं रहें तब भी वह उन कार्यों का लाभ ले लेता है, इसको कहते हैं विकरण भाव। और प्रधान जयश्च, अर्थात प्रधान जो प्रकृति है उसका रहस्य ऐसे साधक के सामने खुल जाता है। तो इंद्रिय जय होने पर मनोजवित्व प्राप्त होता है, विकरण भाव प्राप्त होता है और प्रधान पर विजय प्राप्त होती है। यह हुआ ततो मनोजवित्वम विकरण भाव प्रधान जयश्च, यह अड़तालीसवां सूत्र। ठीक है, तो अगला सूत्र है सत्व पुरुषान्यता ख्याति मात्रस्य सर्वभावाधिष्ठातृत्वं सर्वज्ञातृत्वं च। क्या सूत्र है?
सत्त्वपुरुषान्यता।
ख्यातिमात्रस्य सर्वभावाधिष्ठातृत्वं सर्वज्ञातृत्वं च।
कि सत्व पुरुषान्यता ख्याति मात्रस्य सर्वभावाधिष्ठातृत्वं सर्वज्ञातृत्वं च। यह अब अलग प्रसंग आ रहा है। सत्व, सत्व किसे कहते हैं? बुद्धि को कहते हैं, ठीक है, करण को भी समझ सकते हैं।
जी।
तो सत्व और पुरुष, यह सत्व और पुरुष एक हैं या अलग-अलग हैं?
अलग अलग है।
जब कह ही रहे हैं कि सत्व का मतलब बुद्धि या करण और पुरुष का मतलब आत्मा, तो दो अलग-अलग ही हैं। तो सत्व अलग है और पुरुष अलग है। तो इन दोनों का जो अन्यता, अन्यता का मतलब है भिन्नता, अलग-अलग होना,
हम्म।
अलग-अलग होना। तो इन दोनों का जो अलग-अलग होना, यह ख्याति मात्रस्य, ख्याति कहते हैं ज्ञान को, तो ज्ञान मात्र अर्थात जब साधक को बुद्धि, सत्व और पुरुष का अलग-अलग है, सिर्फ यही ज्ञान रहे, बाकी सारे ज्ञान समाप्त हो जाएं, अर्थात उसको बुद्धि का और आत्मा का परिचय हो, और यह परिचय भी कैसा हो कि सत्व अलग है और पुरुष अलग हो, अलग है, इतना ही जब ज्ञान रहे तो ऐसा जो साधक होता है उसको सर्वभावाधिष्ठातृत्वम, सभी भावों पर अधिष्ठातृत्व, अधिष्ठातृत्व अर्थात स्वामित्व, अधिकार, यह प्राप्त होता है। और सर्वज्ञातृत्वं च, सर्व अर्थात सभी, ज्ञातृत्व अर्थात ज्ञाता होने का भाव प्राप्त होता है। कुछ समझ आया?
थोड़ा थोड़ा।
और ज्यादा समझिए। सत्व, सत्व एक अलग पदार्थ है जिसको इससे पहले जब आया था सत्व पुरुषयोः अत्यंता संकीर्णयोः प्रत्यया विशेषो भोगः
विशेषो भोगः स्वार्थात्वात् स्वार्थसंयमात्
परार्थात स्वार्थ संयमात पुरुष ज्ञानम। वहां भी आपको बताया था कि पुरुष अलग है और सत्व अलग है, लेकिन दोनों का क्या हो जाता है, एकत्व हो जाता है। तो सत्व पुरुषयो हो, जो सत्व है और पुरुष हैं वह अलग अलग हैं, लेकिन एक साधक एक प्राणी के साथ तो क्या होते हैं, मिले हुए होते हैं। अर्थात यह शरीर है, यह शरीर पूरा एक है, लेकिन इसमें इंद्रिय अलग है, दांत अलग है, आंख अलग है, इस प्रकार से अलग अलग भी है, लेकिन ये हैं तो एक में ही। तो सत्व और पुरुष अलग अलग होने पर भी जो मिले रहते हैं, ठीक है,
जी।
तो उनको मिले होने के कारण ही वो एक लगते हैं। तो जो एक होता है उसमें प्रत्यय अविशेष अभेद की प्रतीति होती है। तो उस अभेद प्रतीति में स्वार्थ संयम करने से पुरुष ज्ञान होता है, ऐसा पिछले सूत्र में कहा था। तो वैसा ही अर्थ, आधा अर्थ वहीं उठाइए और उसकी सहायता से यहाँ समझिए कि जो सत्व है अर्थात बुद्धि या जो करण है और जो पुरुष है अर्थात आत्मा, समझ रहे हैं,
जी।
तो वह दोनों अलग अलग हैं। तो इनकी भिन्नता मात्र का ज्ञान होना कहलाती है सत्व पुरुषान्यता ख्याति मात्र। और वह मात्र जिसको हो उसको कहेंगे सत्व पुरुषान्यता ख्याति मात्र। तस्य सत्व पुरुषान्यता ख्याति मात्रस्य, अर्थात ऐसा साधक जिसको केवल एक ज्ञान रह गया है। वह कैसा ज्ञान कि बुद्धि अलग है और मैं अर्थात आत्मा अलग है, इस मात्र का ज्ञान रह गया है, बाकी उसको कुछ नहीं पता। उसको ये नहीं पता कि मैं कहाँ बैठा हुआ हूँ, उसको ये नहीं पता कि मैं क्यों बैठा हुआ हूँ, कुछ ज्ञान नहीं है। बस उसको एक ज्ञान है कि मैं हूँ और एक यह बुद्धि है जो आ, कुछ सृजन कर रही है, और यह अलग है और मैं अलग हूँ। और इस प्रकार का ख्याति मात्र ज्ञान मात्र जिस साधक को रह गया है, उस साधक को सभी भावनाओं, जितने प्रकार की भाव हैं, जितने प्रकार के पदार्थ हैं, उन पदार्थों पर स्वामित्व प्राप्त होता है। अब आप कहेंगे कि जब भाव रहे ही गए हैं तो ख्याति मात्र क्या है, इसको तो इसका भी ज्ञान हो रहा है। तो कहा कि अपने संबंध में, अर्थात उसको बाकी सारी चिंताओं से मुक्त हो गया है, उसको बस ये है कि पुरुष सत्वकरण और पुरुष ये दोनों अलग अलग हैं और इनसे मेरी सृष्टि का संचालन हो रहा है। तो यह जो केवल ऐसा साधक जिसको पुरुष और जो करण है उनका उनका ज्ञान है, और उनका कैसा ज्ञान है कि ये दोनों एक नहीं है, अलग अलग हैं। तो ऐसा साधक को सर्वभावाधिष्ठातृत्वम, सर, हर समस्त प्रकार की भावनाओं पर अधिकार प्राप्त होता है, जितने भी भाव पदार्थ हैं उन पर स्वामित्व प्राप्त होता है, और सर्वज्ञातृत्वम, वह सर्वज्ञ होने का एहसास ले लेता है, अर्थात उसको सर्वज्ञता आ जाती है। सब कुछ जानने की क्षमता वाला वह साधक, वह योगी, वह प्राणी हो जाता है। तो सत्व पुरुषान्यता, सत्व अर्थात बुद्धि या करण, और पुरुष, पुरुष यानी आत्मा, इन दोनों की जो अन्यता अर्थात भिन्नता है, इन दोनों की भिन्नता का ख्याति मात्र, ज्ञान मात्र वाला जो साधक है, उस ख्याति मात्र को अर्थात सत्व पुरुषान्यता ख्याति मात्रस्य, सत्व और पुरुष की अन्यता के ज्ञान वाले को सर्व सर्वभावाधिष्ठातृत्व, सभी भावों की अधिष्ठातृत्व स्वामित्व प्राप्त होता है और सर्वज्ञातृत्व च, सर्वज्ञता की प्राप्ति होती है। यह था उनपचासवां सूत्र कि जिसका स्वरूप था सत्व पुरुषान्यता ख्याति मात्रस्य सर्वभावाधिष्ठातृत्वं सर्वज्ञातृत्वं च। ठीक है,
जी।
समझ आया?
हाँ जी हाँ जी।
कोई प्रश्न नहीं? तो अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, कोई प्रश्न होगा तो विचार करके स्वाध्याय करके अग्रिम कक्षा में पूछ लेना। अगला आ रहा है तद वैराग्यादपि दोष बीजक्षये कैवल्यम। क्या सूत्र है?
तद्वैराग्यादपि दोष बीजक्षये कैवल्यम।
अब इस सूत्र में कैवल्य की प्राप्ति का विधान बता रहे हैं कि तद वैराग्यादपि, तद अर्थात उसमें वैराग्यात अपि, वैराग्य से भी, उसका भी यदि आप वैराग्य कर देते हो तो दोष बीजक्षये, दोष रूपी जो बीज है उस बीज का नाश हो जाने पर क्या होता है? कैवल्यम, कैवल्य की प्राप्ति होती है। साधारण अर्थ समझ में आया?
जी।
उस पर भी यदि वैराग्य हो जाए तो दोष के बीज का नाश होता है और दोष के बीज का नाश होने पर कैवल्य की प्राप्ति होती है। यह है सूत्र का साधारण अर्थ। अब जिज्ञासा होगी कि उस पर किस पर वैराग्य करना है, तो कहा है कि इससे पहला जो सूत्र है सत्व पुरुषान्यता ख्याति मात्रस्य सर्वभावाधिष्ठातृत्वं सर्वज्ञातृत्वं च, इस सूत्र में तीन चीजें हमें प्राप्त होती हैं। पहली चीज है कि सत्व और पुरुष का अन्यता अर्थात भिन्नता का ज्ञान, पहला यह है।
ख्याति। हम्म, हम्म।
सत्व अलग है और पुरुष अलग है, यह जो भिन्नता, इस भिन्नता का जो ज्ञान है वह ज्ञान एक पहली चीज है। वैसे इसमें भी आप दो चीजें लगा सकते हो, दो क्या तीन, कई खोज सकते हो। पहला यह है कि बुद्धि का ज्ञान, दूसरा यह है पुरुष का ज्ञान, तीसरा यह है कि दो अल, दोनों अलग हैं, यह ज्ञान, तीन हो गए। और चौथा है सर्वभावाधिष्ठातृत्वम, सभी भावनाओं का स्वामित्व। तो चौथा तो ये भी हो जाएगा कि सभी भावनाओं का ज्ञान, और पांचवा यह हो जाएगा उस पर स्वामित्व का ज्ञान। अगला है सर्वज्ञता, सर्वज्ञता हो जाना। तो कहा कि जितने भी इस सूत्र में बताए गए हैं, चाहे आप सत्व को समझिए, पुरुष को समझिए, दोनों की भिन्नता समझिए, ठीक है, चाहे सर्वभावाधिष्ठातृत्व समझिए, चाहे सर्वज्ञातृत्व समझिए, इन सब में वैराग्य करना, अर्थात न तो सर्वभावाधिष्ठातृत्व की कामना है, नहीं सर्वज्ञ होने की कामना है, नहीं पुरुष को जानने की कामना है, नहीं सत्व को जानने की कामना है, और ना ही उन दोनों की भिन्नता को जानने की कामना है।
तो वही देखा था दोनों के।
हर प्रकार से उनमें जो अभी उन पचासवां सूत्र बताया गया है उसके अंतर्गत आने वाले समस्त प्रकार में वैराग्य करना, उसी उसका वैराग्य करना है। तो उसके वैराग्य करने से दोष बीज क्षय, दोष का दोष रूपी जो बीज है उसका क्षय होता है। तो देखिए, जब आप बुद्धि और पुरुष जब संबंध करते हैं तो क्या होता है? भोग होता है, होता है कि नहीं होता?
जी।
आत्मा बुद्धि के और करणों के संबंध से ही तो भोग करते हैं, और वह भोग क्या है? हमारे क्लेश का कारण है। और क्लेश से क्या होता है? विपाक होता है, और उस विपाक से क्या होता है? दृश्य के साथ दृष्टा का संबंध बना रहता है, अर्थात शरीर के साथ आत्मा का संबंध बना रहता है, और जब तक शरीर और आत्मा का संबंध बना रहेगा तब तक वह कष्ट भोगता रहेगा। तो यही संबंध ही दोष बीज है। तो उस दोष का बीज, जो बीज है, वह समाप्त हो जाएगा। इससे पहले जो उनपचासवां सूत्र था, उस सूत्र को, उस वह सूत्र इससे पहले जो निर्वी सबीज समाधि आई हुई है उसका उदाहरण है। तो सबीज समाधि में वह दो चीजें रहती ही रहती हैं, तो वहां उसका भी नाश हो जाएगा। तो जब उसका भी नाश हो जाएगा, अस्तित्व ही समाप्त हो जाएगा। न तो सर्वभाव, न सर्वभावाधिष्ठातृत्व है, न सर्वज्ञातृत्व है, न पुरुष का ही अस्तित्व है, ना ही बुद्धि का अस्तित्व है, और ना ही उनकी अन्यता है, और ना ही उनका जोड़ है। तो सब प्रकार का संबंध ही ना, वस्तु नाश हो गई, इस वस्तुओं का संबंध नाश हो गया। तो यही जो संबंध है, यही संबंध तो क्या है? दुख का कारण है।
हम्म।
पहले बताया था ना, जब हानोपाय चला था, दृष्टा और दृश्य का संयोग, दृष्टा और दृश्य का संयोग ही तो क्या है? दुख का कारण है।
तो वह बीज ही जब नष्ट हो जाएगा तो बीज नष्ट हो जाने पर क्या हो जाएगा? कैवल्य की प्राप्ति हो जाएगी, ठीक है?
हाँ तो हाँ कुलदीप जी।
तो तद वैराग्यादपि, अर्थात उन पचासवें सूत्रों में जो बताया गया है, उनमें वैराग्य करने से दोष बीज क्षय, दोष के बीज का क्षय और दोष रूपी बीज का क्षय होता है, अर्थात संयोग का नाश होता है, दृष्टा और दृश्य के संयोग का नाश होता है, इसके अतिरिक्त ज्ञान का भी नाश होता है, इसके अतिरिक्त जो अन्यता है उसका भी नाश होता है, सर्वज्ञातृत्व सर्वभाव सर्वाधिष्ठातृत्व का भी नाश हो जाता है, और जब पुरुष के दृश्य के साथ संयोग होने का कारण ही नाश हो गया तो अब आत्मा दृश्य को धारण नहीं करेगी, नहीं करेगी ना,
हम्म।
जो बताया था ना, नष्टम अपि नष्टम बताया था ना, तो इस प्रकार से जब दृष्टा दृश्य को धारण ही नहीं करेगा तो कैवल्य की प्राप्ति आत्मा को हो जाएगी, ठीक है।
जी।
कैवल्य का मतलब ही है केवल, अर्थात केवल एक रह जाना, तो उस एकत्व की प्राप्ति अर्थात परमात्मा के साथ सायुज्य प्राप्त हो जाएगा। तो इस तरह से तद वैराग्यादपि उन पचासवें सूत्र में जो कहा गया है, पुरुष और बुद्धि का एकत्व भिन्नता, उस भिन्नता में और सर्वज्ञातृत्व और सर्वभावाधिष्ठातृत्व में वैराग्य करने से दोष के दोष बीज का क्षय होता है, संबंध का क्षय होता है, संयोग का क्षय होता है, दृष्टादृश्य का संयोग का नाश होता है, और जो जिन पर राग हो रहा है उनका भी नाश होता है, और जब ऐसा हो जाता है तो कैवल्य की प्राप्ति हो जाती है। ये हुआ पचासवां सूत्र, ठीक है।
हाँ कुलदीप जी।
जी।
हाँ जी कुलदीप जी।
अब कहिए विजेंद्र जी कुछ पूछ रहे हैं।
हाँ कुलदीप जी क्या कहते हैं ये इसमें जो बोला है पचास इसमें जो वैराग्य बोला गया ये मतलब सब वैराग्य बोला गया किसी एक चीज़ का आधारित है कि आपने जो बोला ना पीछे पिछले वाला कि ये सब चीज़ में है कि भाई सर्व सर्वभाव दुष्काल सर्वज्ञातृत्व वगैरह और ये छाती जो बोला गया है तीन चीज़ें बताई है।
हाँ,
इसमें सब वैराग्य में मतलब इसमें एक वचन का वैसे प्रयोग करा गया है क्या? वैसे सब वैराग्य।
तो एक वचन का प्रयोग आ, क्या कहते हैं, बहुत में भी आता है और एक में भी आता है। एक वचन का प्रयोग जाति अर्थ में भी होता है और एक वचन का प्रयोग व्यक्ति पक्ष में भी होता है। अगर आप तीनों को एक मान करके प्रयोग करेंगे तो भी एक होता है। जैसे ब्राह्मण को बुलाओ तो ब्राह्मण एक भी हो सकता है और ब्राह्मण जाति भी है।
हाँ हाँ।
अब अगर आप एक वचन करें तो एक वचन से अर्थ ले लीजिए जो सत्य और पुरुष की अन्यता ख्याति है, उस अन्यता ख्याति में वैराग्य करना है।
अच्छा।
तो जब अन्यता ख्याति में आप वैराग्य करेंगे तो अन्यता ख्याति से होने वाली जो दो उपलब्धियाँ हैं, सर्व भावाधिष्ठातृत्व, वह उपजे, वह उत्पन्न ही नहीं होगी। वह उत्पन्न होगी क्या?
नहीं।
तो जब आपने कारण का ही नाश कर दिया तो उससे होने वाले जो कार्य हैं वह सर्व भावाधिष्ठातृत्व भी चला गया और सर्व ज्ञातृत्व भी चला गया। तो समझाने के लिए मैंने तीनों बोले थे।
हाँ जी हाँ।
वस्तुतः आप केवल अगर कारण में वैराग्य करते हैं, कारण क्या है? सत्य पुरुष का अन्यता ज्ञान, भिन्नता का ज्ञान, और यह का इसमें वैराग्य करें।
ज्ञान मात्र ज्ञान मात्र।
और हमने आपको पूरी व्याख्या बताई कि सब चीजों का वैराग्य कर दीजिए, यानी सत्य का भी वैराग्य करिए और पुरुष का भी वैराग्य करिए, क्योंकि कैवल्य का भाव है एकत्व का रह जाना, आत्मा मात्र का रह जाना। और आत्मा मात्र भी जब अपने अस्तित्व को भूल जाएगी तब जाके परमात्मा का सायुज्य प्राप्त होगा। तो सारा का सारा इस व्याख्यान में उपलब्ध था। अब आपको एक से ना निकालना है तो सूत्र से एक स्पष्ट अर्थ जाएगा कि तद माने उसमें वैराग्य करने से, किसमें वैराग्य करने से? तो पुरुष और सत्य का जो अन्यता ख्याति है उस ख्याति में वैराग्य करना है।
ख्याति मात्र हम्म, हम्म।
तो उसमें वैराग्य करने से के दोष बीज का क्षय होता है और केवल्य की प्राप्ति होती है।
और दूसरा प्रश्न यह है और दूसरा प्रश्न यह है जो कैवल्य बोला है जिसमें मतलब एक एकत्व मतलब किसी एक का और एक जो बोला जाता है कि बीज जो बीज मतलब एक मात्र रह गया है बीज अकेला तो उन दोनों में क्या डिफरेंस है? क्योंकि उसका भी नाश कर ही रहे हैं फिर भी एक बचा है मतलब
बीज अकेला रह जाएगा किसने बोला है?
है?
बीज अकेला रह जाएगा ये किसने बोला है?
मतलब जो बीज मात्र था उसका भी क्षय कर दिया तो वो तो वो भी नहीं बचा बीज।
हाँ, वो भी नहीं बचा।
और फिर फिर भी फिर केवल्य में भी मतलब एक एकत्व है मतलब फिर कोई ना कुछ है एक है।
अरे तो मित्र आप बीज समझ किसको रहे हो?
तो वही मैं पूछना चाहता हूँ बीज क्या है?
हे भगवान, अभी तक क्या समझाया आपको कि बीज क्या है?
संस्कार।
बीज संस्कार।
अरे संयोग बीज है भाई, दृष्टा और दृश्य का संयोग बीज है,
अच्छा अच्छा।
वही तो दोष है।
हाँ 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 ठीक है।
द्वितीय पाद में जो दृष्टा और दृश्य का जो पूरा क्लेशों के बाद जो प्रकरण प्रारंभ हुआ था कि आखिर क्लेश होते क्यों हैं और ये क्लेश कैसे दूर करेंगे, उसके प्रसंग में जो पूरा बता, बताया गया था कि दृष्टा दृश्य संयोग ही क्या है,
दुख का कारण।
दुख का कारण है। तो दोष जो बीज है वह बीज क्या है?
हाँ हाँ।
दृष्टा और दृश्य का संयोग, उस बीज का नाश होता है। और जब उसके बीज का नाश हो जाएगा तो बताओ ना, दृष्टा और दृश्य दोनों के दोनों संबंध बनाएंगे क्यों?
हाँ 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 ठीक है ठीक।
जब संबंध नहीं बनाएंगे तो जो आत्मा है वह अकेला रह जाएगा कि या नहीं?
हाँ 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 हाँ।
जब वह अकेला रह जाएगा तो जब इसके साथ जुड़ा हुआ जो शरीर है वह अपने पूर्ति कर लेगा। इससे पहले बताया था ना, कई जगह पे प्रकृत्या पूरा आगे आएगा।
हाँ हाँ।
तो जब यह शरीर अपनी वैधता, वैलिडिटी समाप्त कर लेगा तो यह शरीर निकल जाएगा, आत्मा मात्र बच जाएगा। अब इस आत्मा पे कोई भी लेप नहीं है। कौन सा लेप? कर्मों के संस्कारों का लेप। कर्म मुक्त हो चुका है ये। अब इसने आत्म जो दृश्य था उसके साथ क्या कर लिया है? कुट्टी कर लिए,
ये एकत्व एकत्व आत्मा परमात्मा के साथ करेगा ना?
संबंध तोड़ लिया है। तो अब यह अगर जब यह इस जन्म से शरीर छोड़ने के बाद दूसरे जन्म में यदि जाएगा तो इसका तो जन्म ही नहीं होगा, यह किसी शरीर को धारण नहीं करेगा। तो होगा क्या? तो यह मुक्त हो जाएगा। इसी को कैवल्य कहते हैं। केवल आत्मा रह गई है, तो यह किसी परमात्मा के साथ सायुज्य को प्राप्त कर लेगा। योग दर्शन में ऐसा कहीं नहीं कहा है कि परमात्मा के साथ सायुज्य प्राप्त करेगा, तो कोई भी नहीं, अकेला रहेगा।
हाँ जी हाँ जी।
ठीक है, अकेला होकर के क्या होता है? बस यही है कि शरीर धारण नहीं करेगा तो संसार चक्र से मुक्त रहेगा, न तो जन्म का बंधन ना ही कर्म का बंधन, जन्म कर्म के बंधन से मुक्त हो जाएगा। यही होगा मुक्ति, कैवल्य। ठीक है,
हाँ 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 जी हाँ जी समझ में आ गया।
और कुछ?
नहीं बस।
जितनी मेरी क्षमता है, मैं भी अभी बहुत अनुभवी नहीं हूँ, जितनी मेरी क्षमता, और पहली बार योग दर्शन पढ़ाने पढ़ा रहा हूँ, तो जितनी मेरी क्षमता है उतने के अनुसार इतना मैं बता पाया हूँ।
नहीं नहीं बहुत बहुत अच्छा बहुत अच्छा।
इसके बाद कालांतर में जब कुछ और अनुभव होता जाएगा तो और विशिष्ट व्याख्यान आपके सामने लाएंगे। जितना समझा सकता था यही मेरी एक समझाने की वर्तमान सीमा थी। ठीक है,
हाँ जी हाँ जी बहुत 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 सही पढ़ाया बहुत सही समझाया।
इसके अलावा कोई और कुछ और पूछना है
नहीं नहीं मेरे को तो नहीं।
तो फिर आज की कक्षा यहीं समाप्त करते हैं। हमें इजाजत दीजिए, नमस्कार। और अपना प्यार, अपना आशीर्वाद, अपना विश्वास बनाए रखिए।
हाँ जी।
नमस्कार।